शार्दिय नवरात्री का हिंदूओं में विशेश महत्व है। इन नौ दिनों में अगर विध्यविधान से माता की पूजा की जाएं तो हर मनोकामना पूरी होती है। ऐसे ही आप इन दिनों में धन वृध्धी के लिए कुछ खास उपाय कर सकते हैं। अगर आपके हाथों म पैसे नहीं टिकते तो नवरात्री के दौरान किसी भी दिन पानी में दही मिला कर नहाएं। इससे पैसों की बरकत होगी। यदि आप नवरात्री के किसी भी दिन पानी में ही इलाईची डाल कर स्नान करेंगी तो आपको अपार धन मिलेगा। नवरात्री के नौ दिन माता लक्षमी की विशेश पूजा करें। साथ ही श्री सुक्तम का पाठ करें इससे आपको लाब होगा। नवरात्री में दुरगा जी की पूजा करें और उन्हें अश्टमी तिथी के दिन श्रिंगार की सामगरी चड़ाएं। इससे पति-पत्नी का रिष्टा मजबूत होता है और धन लाब के भी योग बनते हैं। नवरात्री की पूजा के दौरान आप हनुमान जी के मंदिर जाएं और उन्हें पान का बीड़ा अर्पित करें। इस उपाय से आपके लिए धन के मार्ग खुलेंगे। पान का पत्ता लेकर इसमें कुछ गुलाब की पंखुडिया रखें और माता दुरगा को चड़ाएं। इस उपाय से आपका रुका हुआ धन भी वापस मिल जाएगा। नवरात्री में अपने घर के मुख्य द्वार पर स्वास्तिक का निशान बनाएं। ये भी सुख समृध्धी का कारक होता है। यदि आप हल्दी या कुमकुम से स वास्तिक बनाएंगी तो यह घर की आर्थिक स्थिती अच्छी बनाने में मदद करेगा। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनेल को जरूर सब्सक्राइब करें।